सबसे पहले हम यह जान लेते हैं कि सल्यूशन क्या होता है इसके लिए हम एक एक्स्पेरिमेंट करके देखते हैं यहाँ पर आपने देखा कि पानी है जिसे हम सॉल्वेंट कह सकते हैं और इस सॉल्वेंट के अंदर हमने नमक दाला जो की सॉल्यूट है तो हम कह सकते हैं कोई भी सल्यूशन दो चीजों से बना होता है सॉल्वेंट जिसमें वो डिजॉल्व होता है एंड solute जो की कम मात्रा में होता है और उसको solvent के अंदर dissolve किया जाता है अब हम real life में solutions के example देखते हैं आप सबको लगता होगा कि solutions सिर्फ पानी या liquid से बनते हैं पर ऐसा नहीं है हमारी real life में बहुत सारे अलग-अलग प्रकार के solutions हमें देखने को मिलते हैं जैसे की aerosols जो की हमें deodorant room freshness में देखने को मिलते हैं bronze जिससे बर्तन बनते हैं brass इससे भी आप देख सकते हैं बहुत सारे बर्तन बनते हैं आपने घर में देखे होंगे cold drinks आप सभी ने पी होंगी cold drinks जो की स्वास्त के लिए अच्छी नहीं होती पर वो भी एक प्रकार का solution होती है इसमें liquid के अंदर co2 dissolved होती है next है perfumes perfumes भी एक प्रकार के solutions होते हैं and air air भी एक प्रकार का solution है यह अलग-अलग gases का mixture है चलिए अब हम types of solutions के बारे में पढ़ते हैं यहाँ पर हम three types of solutions पढ़ेंगे first on the basis of appearance, second on the basis of physical state and third on the basis of amount of solute यहाँ पर हम एक beaker लेते हैं जिसमें एक solvent मौजूद है अब इस solvent में हम कुछ amount में solute दाल देते हैं यहाँ पर जो solution दिखाई दे रहा है उसका appearance एक जैसा नहीं है यहाँ पर हम clearly देख सकते हैं solvent और solute अलग-अलग दिख रहे हैं तो हम कह सकते हैं this is a heterogeneous solution अब अगर मैं इस solute को इस solvent के अंदर अच्छे से घोल दू तो हम मुझे मेलेगा एक solution which is homogeneous in nature यहाँ पर हमें सब कुछ एक जैसा दिख रहा है solvent और solute अलग-अलग नहीं दिख रहे हैं अब हम second type of solution परते हैं on the basis of physical state here is a table which shows different type of solutions जिसमें solution, gas, liquid and solid type के हैं जो कि solvent की physical state पर depend करते हैं यहाँ पर ऐसे कुछ examples दिये गए हैं इस table को अगर आप closely observe करें तो solvent का column अगर हम देखें तो gaseous solutions में solvent gas होती है liquid solutions में liquid होती है और solid solutions में solid होती है अब हम third type of solution देखते हैं जिसमें हम basis the amount of solute उसके basis में differentiate करते हैं यहाँ पर एक बीकर दिखाया गया है जिसमें pure solvent के molecules देख रहे हैं अब इसमें अगर हम कुछ solute molecules जाल दें तो कुछ इस प्रकार से देखने लगेगा हमारा solution यहाँ पर अगर हम देखें तो solute के molecules solvent के molecules के comparison में बहुत कम है तो इसे हम dilute solution कहेंगे अब अगर हम solute के molecules को increase कर दें तो हम जेख सकते हैं solute के molecules की संखया यहाँ पर भढ़ गई है तो हम इस तरह के solution को कहेंगे concentrated solution यहाँ पर हम देखें second case में dilute solution के comparison में ज्यादा solute के molecules हैं तो हम इस solution को कहेंगे concentrated solution let us now learn about concentration concentration को हम दो तरीके से समझ सकते हैं qualitative concentration जो की होती है dilute and concentrated जो की अभी आपने पिछले examples में देखा second is quantitative concentration quantitative concentration में हम solute solvent इन दोनों के masses, volume number of particles इन सब के बारे में जानते हैं इनको इस प्रकार से काफी सारी categories में विभाजित किया गया है अब हम सारी quantitative measurements को एक-एक करके पढ़ेंगे सबसे पहले हम पढ़ते हैं mass percentage के बारे में this is defined as mass of the component in the solution written in grams upon total mass of solution in grams into 100 इसे हम एक example से समझते हैं आपने कभी glucose की bottle के पीछे देखा होगा तो उसके पीछे कुछ इस प्रकार से लिखा होगा 20% W by W और weight by weight sugar solution in water इसका मतलब है कि 100 gram of solution में 20 grams sugar present है that means अगर 100 gram solution है तो उसमें 20 gram sugar है और 80 gram water है जो की total 100 grams का solution बना रही है similarly अगर हम volume percentage को लिखें तो volume percentage of a component उसको volume by volume लिखते है is given by volume of the component in ml upon total volume of the solution in ml into 100 for example अगर हमारे पास लिखा हुआ है 20% volume by volume alcohol solution in water तो इसका मतलब है 20 ml alcohol is present in 100 ml of a solution और यह 100 ml solution बना है 20 ml alcohol से और 80 ml water से next है mass by volume percentage mass percentage by volume को हम w by v यानि weight by volume से represent करते है इसमें हम mass of the solute in grams upon total volume of the solution in ml into 100 लिखते है for example अगर हमारे पास 20% weight by volume sugar solution in water given है तो इसका मतलब है 20 grams of sugar is present in 100 ml of sugar solution next is parts per million parts per million का formula कुछ इस प्रकार से होता है number of parts of the component upon total number of parts of all the components of the solution into 10 raised to the power 6 parts per million fluoride concentration in drinking water निकालने में काम आती है साथ में आप सभी को पता है खारा पानी आता है और कभी-कभी अच्छा पानी आता है पीने लाइक पानी खारे पानी की concentration भी हम PPM में निकालते हैं parts per million का एक और अच्छा एक्जामपल हमें toothpaste के अंदर दिखता है अगर आप कोई भी toothpaste लेंगे और उसके पीछे दिये वे components की concentration को read करेंगे तो आप पाएंगे कि fluoride की concentration हमेशा parts per million और PPM में दी होती है weight by volume and volume by volume के आपको एक्जामपल्स दवाईयों की bottle के पीछे देखने को मिलेंगे उनके अंदर दवाई के जो भी components present होते है उनकी concentration weight by volume या volume by volume के रूप में लिखी होती है हमारा next concept है mole fraction mole fraction of a component को हम काई से represent करते हैं और इसका formula होता है number of moles of components upon number of moles of all the components for example हमारे पास एक solvent भी है और उसके अंदर solute a दाल रखा है अगर na moles of a है nb moles of b है तो हम काई a which is mole fraction of component a हम लिख सकते है moles of a upon total number of moles which is na plus nb similarly हम काई b which is mole fraction of b लिख सकते है nb upon na plus nb अगर हम गौर से देखें तो काई ये plus काई b की value 1 के equal मिलती है चलिए quickly mole fraction के उपर एक question देख लेते है if 4 moles of alcohol and 6 moles of water are mixed calculate the mole fraction of each component यहाँ पर हमें mole fraction of alcohol निकाले तो moles of alcohol are 4 and moles of water is 6 so mole fraction of alcohol will be 4 upon 4 plus 6 which is equal to 0.4 अगर हम mole fraction of water निकाले तो it is number of moles of water which is 6 upon total number of moles which is 4 plus 6 तो हमारे पास होगा 6 by 10 which is equal to 0.6 यहाँ पर आप देख सकते हैं mole fraction of alcohol and mole fraction of water का sum 1 के बराबर है next हम molarity के बारे पर पढ़ेंगे molarity को define किया जाता है number of moles of solute present in 1 liter of solution molarity को हम capital M से denote करते हैं और उसका formula हम दिख सकते हैं number of moles of solute upon volume of solution in liter molarity पर एक question quickly देखते हैं calculate the molarity of a solution containing 5 gram of NaOH in 450 ml of solution तो यहाँ पर हम सबसे पहले moles of solute निकालते हैं which is given mass upon molar mass solute यहाँ पर NaOH है तो NaOH का हम moles निकालें तो 5 gram upon 40 gram which is equal to 0.125 आता है volume of solution in liter हम लिख सकते हैं 450 by 1000 molarity का formula है number of moles of solute upon volume of solution in liter तो हम लिखेंगे 0.125 upon 450 into 1000 तो हमारे पास answer आएगा 0.278 M next है molality molality को define करते हैं number of moles of solute upon weight of solvent in kg इसको हम लिख सकते हैं molality which is represented by small m number of moles of solute upon mass of solvent in kg molality के उपर एक question quickly देखते हैं calculate the molality of 2.5 gram of ethenoic acid in 50 gram of benzene तो सबसे पहले हम moles of solute निकालते हैं यहाँ पर solute हमारा ethenoic acid है which is present in 2.5 grams तो हम लिखेंगे moles of solute is equal to 2.5 by 60 which is 0.0417 moles यहाँ पर solvent हमारा बेंजीन है तो mass of benzene in kg is 50 by 1000 which is 0.05 kg molality के formula में value substitute करेंगे तो हमारे पास molality आएगी 0.834 औरल्षूड्यार न करष्यापक्त